नमस्कार साथियों, कैसे हैं आप सब। मैं हूं अंकित पटेल, आप सभी का स्वागत है एक बार फिर से हमारे YouTube channel JMD global education में। साथियों, आज का जो टॉपिक है वो lac operon, हम इसके बारे में आज जानेंगे। क्योंकि हम ज़्यादा से ज़्यादा छोटा वीडियो बनाने का प्रयास करेंगे, तो आइए देखते हैं। जैसा कि <clears throat> आप जानते हैं कि जो lac operon है वो लैक्टोज के पाचन के लिए बनाया गया है, सॉरी बनाया क्या गया है, ये जो हमारे मतलब प्रोकैरियोटिक कोशिकाओं में जैसे कि ई कोलाई बैक्टीरिया होते हैं, ठीक है, उनमें क्या है कि लैक्टोज के पाचन के लिए एक अलग से, चूँकि जो प्रोकैरियोटिक होते हैं उनमें ये सारी प्रक्रियाएं एक साथ होती हैं, तो ये इसके लिए ये फंक्शन दिया गया है। जैसा इसमें आप देख पा रहे हैं कि पहले ऊपर ये रेगुलेटरी जीन, रेगुलेटरी जीन इसमें जो है कि आई के नाम से है, यहाँ पे जो एक रिप एक प्रकार का प्रोटीन बनाता है यहाँ पे रिप्रेसर प्रोटीन, ठीक है, ठीक है। तो इससे पहले यहाँ पे ट्रांसक्रिप्शन शुरू होता है, तो ये एम आर एन ए बनाता है रिप्रेसर एम आर एन ए और रिप्रेसर प्रोटीन, ठीक है, जो कि यहाँ पे ऑपरेटर के साथ बाइंड कर जाता है। ऑपरेटर के साथ बाइंड करने पर होता क्या है कि <clears throat> ये इसके आगे मैसेज आने नहीं देता है। जैसे इसमें क्या होता है कि जो Z, Z M R N A है, सॉरी जो जेड जीन है, वाई जीन है और ए जीन, ठीक है, ये स्ट्रक्चरल जीन है, संरचनात्मक जीन जिसे कहा जाता है। और यहाँ पर है in absence of inducer, inducer का मतलब प्रेरक, प्रेरक की अनुपस्थिति, और इसमें प्रेरक की अनुपस्थिति, प्रेरक का मतलब इसमें यह है कि जो लैक्टोज है, ठीक है, जैसे <clears throat> मान लीजिए कि एक मीडियम, ठीक है, और इसमें एक इकोलाई बैक्टीरिया, और इस मीडियम में जो है कि क्या है कि इसके चारों तरफ लैक्टोज की अनुपस्थिति है, तब क्या होगा कि यहाँ पे जो नियामक जीन यानी रेगुलेटरी जीन है वो एक प्रकार का एम आर एन ए बनाता है ट्रांसक्रिप्शन के बाद, और ट्रांसलेशन के बाद एक रिप्रेसर प्रोटीन बनाएगा जिसकी बाइंडिंग साइट, ठीक है, फ्री होती है और ये ऑपरेटर के साथ बाइंड कर जाता है, जिसकी वजह से जो ऑपरेटर यानी प्रचालक है वो आगे मैसेज नहीं दे पाता। यानी ये जो यहाँ पे पी है वर्धक, ठीक है, पी मतलब प्रमोटर, अर्थात हिंदी में इसको वर्धक बोलते हैं। तो ये क्या करता है, इसको मैसेज नहीं दे पाता है, जिससे यहाँ पे ये इनका जो सिंथेसिस है, ट्रांसक्रिप्शन और ट्रांसलेशन, किसी भी प्रकार का एंजाइम नहीं बना पाते हैं, जिससे कि <clears throat> यहाँ पर जो मीडियम में इसे इकोलाई के बाहर जो जो शर्करा होती नहीं है, तो इसलिए इनकी आवश्यकता नहीं पड़ती है, क्योंकि ये सक्रिय lac operon है, ठीक है। और उसके बाद <clears throat> जब यहाँ पे in present of inducer, inducer का मतलब प्रेरक, यानी कि जब मीडियम में, मान लीजिए जब मीडियम में इसे ये मीडियम में लैक्टोज अगर उपस्थित होता है, तब क्या होगा कि यहाँ पर जो रेगुलेटरी जीन है, ठीक है, चूँकि यहाँ पे आर होता है रेगुलेटरी जीन, यहाँ पे आई से दिखाया, तो ये रिप्रेसर एम आर एन ए बनाया, ठीक है, एम आर एन ए और बनाता है तो ये प्रोटीन जो है रिप्रेसर के साथ ये यहाँ पे प्रेरक काम करता है। कौन? ये लैक्टोज शर्करा इसमें जब डाली जाती है, और यह जो है कि इस इसमें जो है लैक्टोज के पाचन के लिए यह ओपेरॉन काम करता है और एंजाइम्स का निर्माण करता है। जब मीडियम में लैक्टोज नहीं होता है तो इन इनके निर्माण यानी इनकी एम आर एन ए और एंजाइम्स के निर्माण की कोई आवश्यकता नहीं होती। लेकिन जब इसमें शर्करा आ जाती है लैक्टोज जब हम ऐड करते हैं एक्स्ट्रा, तो यहाँ पर ये प्रेरक के रूप में काम करता है। कौन? लैक्टोज। और एक प्रकार का प्रेरक प्रोटीन इंड्यूसर बनाता है जो यहाँ पर इसकी बाइंडिंग साइट से जुड़ जाता है और इसको क्या करता है, रिप्रेसर प्रोटीन को इनएक्टिव कर देता है। ठीक है, अब इसके बाद जब यहाँ पे इनएक्टिव बनाता है, ठीक है, इनएक्टिव बनाने के बाद ये अब यहाँ पर जा कर के इसे बाइंड नहीं कर पाता है, ऑपरेटर से ये बाइंड कर ही नहीं पाता है। जिसके बाद ये क्या करता है, प्रमोटर यानी कि वर्धक, ठीक है, वर्धक क्या करता है, इसको मैसेज ट्रांसफ़र करता है ऑपरेटर के पास कि अब तुम क्या करो, इन स्ट्रक्चरल जीन यानी संरचनात्मक जीन जो है कि जो एम आर एन ए बनाती हैं और एंजाइम्स का निर्माण करती हैं। क्योंकि एंजाइम्स एक प्रकार का प्रोटीन ही होता है, तो एम आर एन ए से प्रोटीन बनता है, आप जानते होंगे। तो इससे क्या होता है कि यहाँ पर ये तीन प्रकार के एंजाइम्स का निर्माण करती हैं। कौन-कौन से? बीटा गैलेक्टोसाइडेज, परमिएज और ट्रांसएसिटाइलेज। तो जो बीटा गैलेक्टोसाइडेज है वो जेड एम जेड जीन से बनता है और वाई जीन से परमिएज और ए जीन से ट्रांसएसिटाइलेज। ठीक है, ये तीनों एक साथ मिल करके इस लैक्टोज मीडियम में लैक्टोज जो शर्करा है इसके पाचन के लिए हेल्प करती हैं। ठीक है, ये सीधा सा एक कॉन्सेप्ट था lac operon का। ठीक है, और इसको दिया किसने था? जैकब एवं मोनोड ने। ठीक है, जैकब एवं मोनोड ने, एंड मोनोड। ठीक है, चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।